प्रस्तुत कहानी कहानी का प्लॉट, कहानीकार शिवपूजन सहाय की अमर कहानी है। इसमें कहानीकार ने सामाजिक कुरीतियों तथा दहेज की क्रूरता की शिकार भगजोगनी जैसी सुंदरी की दुर्भाग्यपूर्ण नीति की ओर लोगों का ध्यान आकृष्ट किया है कि किस प्रकार दानव दहेज की निर्ममता के कारण बूढ़े वर का वरण करने को मजबूर हो जाती है। कहानी कुछ इस प्रकार है, आइए जानें। कहानीकार के गांव के पास किसी गांव में एक बूढ़े मुंशी जी रहते थे। उन्हें एक पुत्री थी जिसका नाम भगजोगनी था। भगजोगनी का रूप नाम के अनुरूप था। मुंशी जी के बड़े भाई पुलिस दरोगा थे, लेकिन दरोगा ने जो कुछ कमाया अपनी ज़िंदगी में ही फूंक डाला। उनके मरने के बाद सिर्फ उनकी एक घोड़ी बची थी। मरने के बाद उसी घोड़ी को बेचकर दरोगा जी का श्राद्ध कर्म खूब धूमधाम से किया गया। दरोगा जी के ज़माने में मुंशी जी ने भी खूब घी के दिए जलाए। उनके मरते ही सारी अमीरी बालू की भीत की भांति ढह गई। चूल्हा चक्की भी ठंडी हो गई। जो एक दिन बटेरा का शोरबा सुड़कता था, अब चंद चने चबाने के लिए मजबूर था। मुंशी जी की ऐसी दशा देखकर लोग कहने लगे, थानेदार की कमाई और फूस का तापना दोनों बराबर है। इतना ही नहीं, जो मुंशी जी चुल्लू के चुल्लू इत्र अपनी पोशाक पर मला करते थे, अब रूखी सूखी देह में लगाने के लिए चुल्लू भर कड़वा तेल भी नहीं मिल रहा था। दरोगा जी के ज़माने में मुंशी जी के चार पांच लड़के हुए, पर सबके सब सुबह के चिराग हो गए। जब पांचवी उंगलियां घी में थी तब कोई खाने वाला नहीं रहा। जब दोनों टांग दरिद्रता के दलदल में आ फंसी तब एक लड़की पैदा हो गई। इसीलिए कहानीकार ने कहा भी है, किस्मत की फटी चादर कोई रफू नहीं कर सकता। कहानीकार सामाजिक कुरीतियों की ओर ध्यान आकृष्ट करते हुए कहते हैं कि तिलक दहेज के ज़माने में लड़की पैदा करना बड़ी ही भारी मूर्खता है, लेकिन युगम धर्म का क्या दोष। इस युग में अबला ही प्रबला हो रही है और पुरुष दल को स्त्रीत्व खदेड़े जा रहा है।
बेचारे मुंशी जी जब घी तथा गरम मसाले उड़ाते थे तब लड़का पैदा होता था, परंतु मटर के सत्तू खाने पर मजबूर हो गए तब लड़की पैदा हो गई। यह सच है कि अमीरी की कब्र पर पनपी हुई गरीबी बड़ी जहरीली होती है। भगजोगनी रूप से तो अमीर थी, किंतु भाग्यहीन थी, क्योंकि जन्म लेते ही माँ के दूध से वंचित हो गई तथा मुंशी जी के फटेहाली में पैदा हुई। जिस दिन पहले पहले कहानीकार ने उसे देखा, वह करीब ग्यारह बारह वर्ष की थी। एक ओर कहानीकार उसकी अपूर्व सुंदरता पर अभिभूत हो जाता है तो दूसरी ओर उसकी दर्दनाक गरीबी देखकर उनका कलेजा कांप जाता है। बेचारी उस उम्र में कमर में सिर्फ एक पतला चिथड़ा सा लपेटे हुए थी, जो मुश्किल से उसकी लज्जा ढकने में सामर्थ थी। उसके सिर के बाल तेल बिना बुरी तरह बिखरे पड़े डरावने लग रहे थे। उसकी आँखों में अजीब ढंग की करुण थी, जैसे दरिद्रता राक्षसी ने उस सुंदर सुकुमारी का गला टीप दिया हो। इसलिए कहा गया है कि प्राकृतिक सुंदरता के लिए कृत्रिम श्रृंगार की जरूरत नहीं होती, पर भगजोगनी गरीबी की चक्की में पिसी हुई थी, भला उसका सौंदर्य कैसे खिल सकता था। वह तो दाने दाने के लिए तरसती थी, एक बित्ता कपड़े के लिए मुहताज थी, सिर में लगाने के लिए एक चुल्लू अलसी का तेल भी नहीं मिल रहा था। महीने के एक दिन भी भर पेट दाने उन्हें नहीं मिल पा रहे थे, भला हड्डियों के खंडहर में सौंदर्य देवता कैसे टिक पाते। मुंशी जी अपना दुखड़ा लेखक को सुनाते हुए फूट फूट कर रोने लगते हैं तथा बताते हैं कि बड़ी मुश्किल से दिन भर में एक दो मुट्ठी चबेना मिल जाता है। स्थिति इतनी दयनीय है कि किसी की दी हुई मुट्ठी भर भीख लेने के लिए इसके तन पर फटा आंचल भी नहीं है। कभी कभी भीख न मिलने के कारण भूखे रात गुजारनी पड़ती है। मेरी इस दुर्गति पर कोई रहम भी नहीं करता, उल्टे सब लोग ताने के तीर बरसाते हैं। एक दिन वह था कि भाई साहब के पेशाब से चिराग जलता था और आज एक दिन यह भी है कि मेरी हड्डियाँ मुफलिसी की आंचल में मोमबत्ती की तरह घुल घुल कर जल रही है। इस लड़की के हाथ पीले करने के लिए हाथ जोड़कर लोगों की विनती की, पैरों पर पड़ा, इसकी सुंदरता के बारे में बताया, परंतु लाख गिड़गिड़ाने के बावजूद किसी का दिल न पिघला। उल्टे दोष मढ़ने लगते हैं कि गरीब घर की लड़की चटोर तथा कंजूस होती है, जिस कारण खानदान बिगड़ जाएगा। फिर बिना तिलक दहेज के तो बात करना भी नहीं चाहते। हिंदू समाज के सारे कायदे भी अजीब ढंग के हैं। लेखक दोषपूर्ण सामाजिक व्यवस्था पर चोट करता हुआ कहता है कि यह कितनी बड़ी विडंबना है कि जो लोग मोल भाव करके लड़के की बिक्री करते हैं, वे भले आदमी समझे जाते हैं और कोई गरीब उसी तरह मोल भाव करके लड़की को बेचता है तो वह कमीना माना जाता है। यही तो आज की सामाजिक व्यवस्था है। अपनी विवशता की कहानी लेखक को सुनाते सुनाते गला रुध गया और भगजोगनी को गोद में बैठाकर फूट फूट कर रोने लगे। मुंशी जी की दास्तां सुनने के बाद उस रूपवंती दरिद्र कन्या से विवाह करने के लिए लेखक ने भी अपने कई मित्रों से अनुरोध किया, परंतु सबने उसकी बात अनसुनी कर दी। तब मुंशी जी ने अपनी छाती पर पत्थर रखकर इकतालीस बयालीस साल के व्यक्ति के हाथों सौंप कर शादी की रस्में पूरी की। साल पूरे होते होते मुंशी जी भी चलते बने।
गाँव वालों ने गले में घड़ा बांधकर उन्हें नदी में डुबा दिया। भगजोगनी का सौंदर्य जब निखरा तब वह विधवा हो गई और उसने जवानी के उन्माद में सारी मर्यादाओं को तोड़कर अपने सौतेले बेटे को पति के रूप में स्वीकार कर लिया।